प्यारे विद्यार्थियों, नगर शासन संबंधी सुधार इस अध्याय में हम नगरीय स्थानीय निकायों को प्रभावी बनाने के लिए सरकारों द्वारा जो भी प्रयास किए गए उनके बारे में अध्ययन करेंगे। भारत में सामान्यतः केंद्र सरकार शहरी स्थानीय शासन में सुधार की प्रमुख स्रोत रही है। केंद्रीय शासन द्वारा नियुक्त विभिन्न समिति और आयोगों ने नगरीय शासन से संबंधित सुधार संबंधी सिफारिशें की हैं। केंद्रीय शासन के प्रोत्साहन से नगरीय स्थानीय निकायों की समस्याओं का निस्तारण हुआ है। और केंद्रीय शासन ने अपने सुझावों से और प्रस्तावों से नगरीय स्थानीय प्रणाली को लाभान्वित किया है। नगरीय शासन के सुधारों संबंधी जो प्रस्ताव हैं, वो स्थानीय स्वायत्त शासन की केंद्रीय परिषद, नगर एवं ग्रामीण नियोजन से संबंधित राज्य मंत्रियों के सम्मेलन, नगरपाल का सम्मेलन आदि के प्रस्तावों से आते हैं। ये सभी परिषदें या सम्मेलन केंद्र सरकार द्वारा गठित की गई। स्थानीय शासन की केंद्रीय परिषद की नगरीय शासन के सुधारों के क्षेत्र में दोहरी भूमिका होती है। नंबर एक तो यह समितियों को गठित करती है, जो विशेष मामलों में अपनी राय प्रकट करती हैं। दूसरे, ये परिषद स्वयं भी नगरीय स्थानीय शासन की समस्याओं और प्रश्नों का निरीक्षण करती है, उन पर अपना मत या विचार देती है। केंद्र के अलावा राज्य भी अपने अपने क्षेत्र में नगरों के स्थानीय शासन की जाँच के लिए समितियों का गठन करते हैं। लेकिन केंद्रीय पक्ष की तुलना में राज्य द्वारा इस क्षेत्र में कोई प्रभावशाली उदाहरण पेश नहीं किए गए। नगरीय शासन में सुधार के अगर तीसरे स्रोत की बात करें, केंद्रीय स्तर और राज्य स्तर के अलावा तो वो तीसरा स्रोत वे संगठन है जो नगर के स्थानीय शासन द्वारा स्वयं ही गठित किए गए हैं, जैसे अखिल भारतीय नगर प्रमुख परिषद, अखिल भारतीय स्थानीय अधिकारियों का संघ, आंध्र प्रदेश नगर पालिका अध्यक्ष चैम्बर, पश्चिम बंगाल नगर पालिका सभा, इस प्रकार के संगठन बने हैं। इनमें अंतिम निकाय या संस्था 1936 से चालू है और राज्य भर के स्थानीय शासन के अधिकारियों का एक अधिकृत निकाय है, जो बंगाल स्थानीय स्वशासन सभाओं के अधिनियम 1936 के अंतर्गत मान्यता प्राप्त है। एक अन्य संस्था नगरपालिका सदस्य सम्मेलन का उदय नगरीय समस्याओं के समाधान हेतु उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था। नगर शासन के सुधारों का एक संभावित स्रोत एवं नागरिकों द्वारा गठित नगर की समस्याओं से संबंधित विभिन्न संगठन हो सकते हैं, लेकिन इस स्रोत का भारत में अभाव है। अब हम अध्ययन करते हैं कि नगरीय शासन में सुधार से संबंधित जो विभिन्न समितियाँ या आयोग गठित किए गए हैं, उनके बारे में क्रमवार अध्ययन करते हैं। स्थानीय वित्त जाँच कमेटी। स्थानीय वित्त जाँच कमेटी का गठन उन्नीस सौ उनचास में किया गया था और कमेटी ने उन्नीस सौ इक्यावन में अपनी रिपोर्ट दी थी। इस कमेटी ने अपनी सिफारिश में कहा था कि स्थानीय निकायों को आय के निश्चित स्रोत सौंपने हेतु एक प्रस्ताव तैयार किया जाना चाहिए और कमेटी ने वो प्रस्ताव तैयार भी किया। इस प्रस्ताव से प्राप्त के अनुसार जो आय के स्रोत निर्धारित किए गए थे, उन आय स्रोतों से प्राप्त आय स्थानीय निकाय को ही प्राप्त होगी। इस कमेटी ने स्थानीय निकायों के लिए आय के स्रोतों की एक सूची बनाई थी। इस कमेटी के अध्यक्ष पी के वाठल थे। दूसरी कमेटी बनी करारोपण जाँच कमेटी। उन्नीस सौ तिरपन में यह कमेटी गठित की गई और उन्नीस सौ चौवन में इस कमेटी ने अपनी सिफारिश दी। जॉन मथाई इस कमेटी के अध्यक्ष थे। कमेटी ने अपने प्रतिवेदन में बताया कि नगर शासन द्वारा प्रदान की जा रही सेवाओं के लिए जितना राजस्व मिलना चाहिए, उस अनुपात में राजस्व के स्रोत उनके पास नहीं है।
अर्थात नगरीय निकाय द्वारा जो सेवाएँ प्रदान की जा रही हैं, उनके लिए जितना पैसा चाहिए उतना पैसा नगरीय निकायों के पास नहीं है, ना ही उस उन, उस पैसे के लिए उनके कोई आय के स्रोत हैं। अतः आयोग ने राजस्व के स्रोत एवं निर्वाह किए जाने वाले दायित्वों के मध्य असंतुलन बताया कि भाई इनको काम ज़्यादा करना पड़ता है, उन कार्यों में खर्च ज़्यादा होता है, इनकी इनकम है नहीं। अतः करों के नए स्रोतों को स्थानीय निकायों को सौंपने का सुझाव दिया। आयोग ने सौंपे जाने वाले दस करों की एक सूची भी प्रस्तुत की थी जो स्थानीय निकायों को सौंपी जानी थी। नगरपालिका कर्मचारी प्रशिक्षण समिति उन्नीस में यह कमेटी गठित की गई थी। नूरुद्दीन अहमद इस कमेटी के अध्यक्ष थे और कमेटी ने सुझाव दिया कि राज्य प्रशिक्षण संस्थाओं के प्रशिक्षकों को प्रशिक्षित करने के लिए और नगरपालिका कर्मचारियों के प्रशिक्षण कार्यक्रम को समन्वित करने के लिए केंद्रीय स्तर पर एक प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना की जानी चाहिए। अर्थात राज्य स्तर के प्रशिक्षण संस्थानों में जो प्रशिक्षक प्रशिक्षण देते हैं, उन प्रशिक्षकों का प्रशिक्षण होना चाहिए केंद्रीय संस्थानों में। साथ ही नगरपालिका कर्मचारियों का प्रशिक्षण भी प्रशिक्षण संचालित होना चाहिए और इन प्रशिक्षण कार्यक्रमों का समन्वय केंद्रीय स्तर की कोई प्रशिक्षण संस्थान करे। इससे विभिन्न राज्यों के प्रशिक्षण कार्यक्रमों में एकरूपता स्थापित हो सकेगी। ग्रामीण शहरी संबंध समिति, यह कमेटी भी उन्नीस में गठित की गई थी। ए पी जैन इस कमेटी के अध्यक्ष थे और कमेटी ने अपने प्रतिवेदन में कहा कि ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों को पृथक पृथक स्थानीय इकाई के रूप में जो विभक्त किया गया है, ये गलत किया गया है। इस प्रकार के विभाजन से गाँव और नगर निवासियों के बीच में क्षेत्रीय भेद बढ़ा है। इससे भारत में एक सावयवी समाज के निर्माण में अवरोध आया है। अर्थात जो भारत है वो ग्रामीण भारत और शहरी भारत में बट गया है। शहरी क्षेत्रों की स्थानीय संस्थाएँ नगर पालिका, नगर परिषद, नगर निगम अलग हैं, उनके अधिकार क्षेत्र और कार्यसूची अलग है। ग्रामीण क्षेत्र की स्थानीय निकाय जो ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, जिला परिषद अलग हैं, उनका अधिकार क्षेत्र और कार्यसूची अलग है। इससे क्षेत्रीय भेद बढ़ गया है और इससे एक भारत, एक सावयवी भारत बनने के निर्माण में अवरोध आएगा। अतः मानवीय एवं सावयवीय ढंग की एकीकृत इकाइयों का निर्माण किए जाने की आवश्यकता है। ऐसी इकाइयों का निर्माण किए जाने की आवश्यकता है जो संपूर्ण समाज के लिए बिना क्षेत्रीय भेद के कार्य करें। कमेटी ने सुझाव दिया कि जिले को दोनों क्षेत्रों के लिए नियोजन की एक इकाई बनाया जाए। जो योजना और कार्यक्रम बने, वो जिला स्तर पर बने और ग्रामीण और शहरी दोनों संदर्भों में बने। इससे ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों के मध्य गुणात्मक एवं व्यवहारिक अंतर भी समाप्त हो जाएगा। स्थानीय निकायों के वित्तीय साधनों की समिति, अर्थात शहरी स्थानीय निकायों के वित्तीय साधनों की वृद्धि की समिति। रफ़ीक जकारिया इस कमेटी के अध्यक्ष थे। यह कमेटी भी उन्नीस में गठित की गई थी। रफ़ीक जकारिया कमेटी ने सुझाव दिया कि स्थानीय नगरीय निकायों को अपने अधिकार क्षेत्र में कर लगाने और कर एकत्रित करने के लिए सक्रिय प्रयास करने चाहिए। ऐसे पारिश्रमिक कार्य प्रारंभ करने चाहिए जिनसे आय के अतिरिक्त स्रोत सृजित हो सकें। प्रत्येक राज्य में शहरी विकास बोर्ड की स्थापना हेतु परामर्श दिया। यह बोर्ड भूमि एवं संपत्ति का अधिग्रहण करके नगर विकास से संबंधित दायित्वों का निर्वाह करेगा। अर्थात इस कमेटी का सुझाव था कि नगरीय स्थानीय निकायों को अपने कर संबंधी अधिकारिता का सक्रिय उपयोग करना चाहिए और आय के सृजन के लिए पारिश्रमिक कार्य प्रारंभ करने चाहिए, जिससे अतिरिक्त आय के स्रोत सृजित हो सकें। नगरपालिका कर्मचारी सेवा परिस्थिति समिति 1965 में कमेटी गठित की गई थी और स्थानीय शासन की केंद्रीय परिषद ने इस कमेटी का गठन किया था। नगरपालिका सेवा में जो कर्मचारी कार्य करते हैं, उनकी सेवा शर्तों की जाँच के लिए, उनकी सेवा शर्तों को बेहतर बनाने के लिए इस कमेटी का गठन किया गया था। कमेटी ने कहा कि ऐतिहासिक नज़रिए से यह सत्यापित, स्थापित सत्य है कि स्थानीय शासन ही अपने कार्मिकों की नियुक्ति एवं सेवा शर्तें निर्धारित करता है। चूँकि नगरपालिका कार्मिकों का स्थानांतरण नहीं होता, इससे इन कार्मिकों की एक पृथक सेवी कर्म प्रणाली जन्म लेती है, क्योंकि इनका स्थानांतरण नहीं होता और वो इस, उसी स्थानीय निकाय में कार्य करते रहते हैं। इससे स्थानीय शासन में बुराइयाँ पनपने लगती हैं। समिति ने अपने प्रतिवेदन में बताया कि नगरपालिका के संपूर्ण कार्मिकों के लिए राज्यव्यापी श्रेणियों का निर्माण करना अपरिहार्य है।
लेकिन अंतिम उद्देश्य नगरपालिका सेवा का गठन होना चाहिए। इस कमेटी का सुझाव था कि नगरपालिका कर्मचारियों का स्थानांतरण ना होने से वो कर्मचारी उस जगह पर इतने स्थापित हो जाते हैं और अपने पद संबंधी दायित्वों का ढंग से निर्वाह नहीं करते। इससे स्थानीय शासन में बुराइयाँ पनपती हैं, स्थानीय शासन अपने दोषों को, अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में असफल हो जाता है। इसलिए नगरपालिका कार्मिकों के लिए राज्यव्यापी श्रेणियों का निर्माण करना आवश्यक है। उनका राज्य स्तर पर नगरपालिका टू नगरपालिका ट्रांसफ़र हो और इससे एक फ़ायदा होगा कि एक नगरपालिका सेवा का गठन भी हो जाएगा। स्थानीय स्वशासन की केंद्रीय परिषद। 1948 में स्थानीय स्वशासन की केंद्रीय परिषद का गठन किया गया। 1955 में इस परिषद ने कार्य करना प्रारंभ किया। प्रारंभ में यह परिषद ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों के बारे में अपने विचार व्यक्त करती थी और कमेटियों का गठन करती थी, सुधार के सुझाव देती थी। वर्तमान में इसका क्षेत्राधिकार सिर्फ शहरी क्षेत्रों तक ही सीमित है। इसकी बैठकें वर्ष में एक बार होती हैं और उन बैठकों में नगर नगर शासन के सुधार संबंधी प्रस्ताव रखे जाते हैं। अखिल भारतीय निगम अध्यक्ष परिषद, इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई। यह नगर निगम के अध्यक्षों या नगर प्रमुखों की एक संस्था होती है, जिसमें नगर निगमों से संबंधित समस्याओं पर विचार विमर्श किया जाता है। नगर पालिका सदस्य सम्मेलन उन्नीस सौ पैंसठ। नगरपालिका के सदस्यों का सम्मेलन नगर समस्याओं पर विचार विमर्श के लिए दिल्ली के नगरपाल के प्रयासों से बुलाया गया। इस सम्मेलन में नगर पालिकाओं के वित्तीय स्रोतों में वृद्धि करने के सुझाव दिए गए थे। जैसे नगर पालिका द्वारा जो कर लगाए जाते हैं उनकी न्यूनतम सीमा में वृद्धि की जाए।
अग्रिम अनुदान प्रदान किया जाए, शासन द्वारा निगम को ऋण लेने और देने की अनुमति दी जाए, बिक्री कर की आमदनी का एक भाग नगरीय संस्थाओं को लिए निर्धारित किया जाए। इस प्रकार की बातों पर नगर पालिका सदस्य सम्मेलन में विचार किया गया था। राज्यों के स्तर पर नगरीय स्थानीय शासन से संबंधित जो कमेटियाँ गठित की गई थीं, उनमें स्थानीय शासन शहरी जाँच समिति पंजाब द्वारा जो गठित की गई थी, उसने सुझाव दिए कि स्थानीय संस्थाओं के प्रत्यक्ष नियंत्रण के लिए एक निदेशालय की स्थापना की जानी चाहिए। निदेशालय को स्थानीय संस्थाओं के कार्यों में सहायक निदेशक अवकरण के रूप में कार्य करना चाहिए। नगर पालिका नवीकरण समिति गुजरात ने भी स्थानीय संस्थाओं के लिए कार्मिकों की भर्ती अवकरण के संबंध में सुझाव दिया था। समिति ने कहा था कि तृतीय और चतुर्थ वर्ग के कर्मचारियों की भर्ती प्रणाली में कोई परिवर्तन किए जाने की ज़रूरत नहीं है। ये गुजरात के संबंध में इस समिति ने सुझाव दिया था। नगर पालिका अधिनियम एकीकरण समिति महाराष्ट्र, ये समिति उन्नीस में गठित की गई थी और उस समिति ने कहा था कि नगर पालिकाओं के लिए प्रमुख अधिकारियों के रूप में कार्य करने हेतु उपयुक्त एवं वांछित योग्यता के पदाधिकारी प्राप्त करने में जो कठिनाइयाँ हो रही हैं, उसको दूर करने के लिए प्रथम और द्वितीय वर्ग के पदाधिकारियों की भर्ती करने के लिए कमेटी ने सिफारिश की थी। कमेटी की सिफारिश थी कि नगर पालिकाओं के लिए प्रथम और द्वितीय वर्ग के कर्मचारियों की कैटेगरी, वो कैडर निर्धारित होना चाहिए, कैडर निर्धारित होना चाहिए और ये कैडर नगर पालिका सेवा आयोग के नाम से होना चाहिए, जो इसी कार्य के लिए निर्धारित है। इस कैडर में जो नियुक्ति होंगी नगर पालिका सेवा आयोग की सिफारिशों के आधार पर ही होंगी और प्रत्येक नगर पालिका को अधिकार होगा कि इस कैडर के अंतर्गत काम करने वाले कर्मचारी को जिससे वह संतुष्ट नहीं है उसको हस्तांतरित कर सकेगी।
इस प्रकार इस अध्याय में हमने अध्ययन किया कि नगरीय शासन को प्रभावी बनाने के लिए, जिससे कि वह अपने उद्देश्यों को यथोचित तरीके से प्राप्त कर सके, कई प्रकार की कमेटियों का गठन किया गया। उनकी सिफारिशों पर विचार भी किया गया, कई कमेटियों के सिफारिश या विचार लागू भी किए गए। आज जो स्थानीय शासन आज हमारे रूप में है, हमारे सामने जिस रूप में है, वो अपनी सुधार और विकास यात्रा का ही एक परिणाम है। वो इस पोजीशन में, इस स्थिति में एक दिन में नहीं पहुँचा, बल्कि समय समय पर विभिन्न आयोगों ने जो सुझाव दिए, सरकार द्वारा जो उनमें सुधार किए गए, उसका वो परिणाम हमें दृष्टिगोचर होता है। धन्यवाद।